EMRS का जो आज एग्ज़ाम हुआ है उसको हम लोग देख लेते हैं कि कैसे क्वेश्चन आए हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, प्रत्येक पूर्तिकर्ता वह जिस भी राज्य अथवा संघ शासित क्षेत्र हो, केवल उन विशेष श्रेणी के राज्यों को छोड़कर यदि वह किसी कर योग्य माल की आपूर्ति करते हैं अथवा सेवा प्रदान करते हैं तो उन्हें केंद्रीय माल एवं सेवा कर अधिनियम 2017 के तहत पंजीकरण करवाना होगा यदि उनकी एक वित्तीय वर्ष में कुल आवर्त निम्नलिखित में से अधिक है। तो ये ये क्वेश्चन था, आप ये क्वेश्चन देख सकते हैं गाइस। तो इंग्लिश में देखिए है ये था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। अगला साठ हज़ार रुपये की लागत का माल मनीष को विक्रय पर 25% लाभ घटाकर 5% व्यापार बट्टा पर बेचा गया। विक्रय खाते में दर्शाई जाने वाली राशि परिकलित कीजिए। इसका हो जाएगा ऑप्शन थ्री, इकहत्तर हज़ार दो सौ पचास रुपये। निम्न में से किस युग्म का मिलान गलत है? इसका देखिए ऑप्शन टू हो जाएगा, व्यापार एवं लाभी लाभ हानि खाता आय विवरण। निम्न में से किसे नाम मात्र का खाता माना जाता है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन टू, ख्याति। आयाचित पूंजी का वह भाग जिसे केवल कंपनी के साथ कंपनी के समाप्त की दशा में ही याचित किया जा सकता है, क्या कहलाता है? ऑप्शन एक, आयाचित पूंजी। अब देखिए एक और मैथ का क्वेश्चन है आपका पार्टनरशिप का। इसका देखिए क्या हो जाएगा, पच्चीस हजार रुपये। निम्न में से कौन सी लेखांकन समीकरण नहीं है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन थ्री, संपत्तियां देयताएं पूंजी is equal to पूंजी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निम्न में से किसके लिए रोजनामचा प्रविष्टि नहीं की जाती? तो इसका हो जाएगा रोकड़ बट्टा। साझेदारी संलेख के अभाव में साझेदारों को निम्न पाने का अधिकार होता है, तो पूंजी अनुपात में लाभ विभाजन। जैम पर अनुबंध कौन अनुरचित करता है? तो पीएओ। नेक्स्ट है, ग्राहकों से प्राप्त अग्रिम धनराशि को विक्रय नहीं जाता, यह किस संकल्प संकल्पना पर आधारित है? उपार्जिता। एक मशीनरी का हासिल मूल्य बारह लाख है रुपए, मशीनरी का मूल लागत इतना है, इसे 2022-23 के दौरान इतने में बेच दिया, परिणाम क्या होगा? Option four.
बेचे गए माल की लागत के परिकलन हेतु निम्न में से कौन सा सूत्र सही है? तो ऑप्शन एक, प्रारंभिक रहतिया प्लस क्रय प्लस प्रत्यक्ष व्यय माइनस अंतिम रहतिया। अगला है आयकर अधिनियमित उन्नीस सौ इकसठ की धारा अट्ठाईस से चौवालीस डी जिससे संबंधित है वह है गृह संपत्ति से आय। परिसंपत्तियों पर हम पर हास परिकलित की जाती है उनके पुस्तकीय मूल्य अथवा बाजार मूल्य जो भी कम हो। विनिमय पत्र में कितने पक्ष होते हैं? ऑप्शन फोर टू। निम्न में से कौन सा प्रत्यक्ष कर है? तो ऑप्शन फोर आयकर। नेक्स्ट आपका बनता है क्वेश्चन, आप देख सकते हैं इसका हो जाएगा छिहत्तर हज़ार आठ सौ रुपये। अब देखिए प्रारंभिक रहती है, अंतिम रहती है, वर्ष के दौरान क्रय लागत पर तीस प्रतिशत लाभ की दर से माल बेचा जाता है, प्रचालन से आगम परिकलित कीजिए, तो ऑप्शन टू हो जाएगा। निम्न में से किस खाते का जमा शेष होता है? वापसी आवक। वस्तु एवं सेवा कर अधिनियम लागू हुआ तो ऑप्शन थ्री एक जुलाई दो हज़ार सत्रह। अगला है सक्षम अधिकारी द्वारा एक प्रमाण पत्र अभिलेखित करने के आधार पर निविदा आमंत्रित किए बिना ही जैम के माध्यम से जिस राशि तक का माल क्रय किया जा सकता है वह है पच्चीस हजार। एकल स्वामी का दायित्व होता है असीमित। वार्षिक वित्तीय विवरण एवं अनुदानों की मांग के प्रपत्र संसद में कौन प्रस्तुत करता है? मुख्य लेखा नियंत्रक। लाभ की आशा न करके सभी संभावित हानियां प्रावधान किया जाए, यह जिस परिपाटी पर आ सकता है वह है पूर्ण प्रकटीकरण। अब देखिए फिर से है प्रारंभिक रहतिया क्रय, प्रत्यक्ष कर, अप्रत्यक्ष व्यय, अंतिम रहतिया। बेचे गए माल की लागत परिकलित कीजिए तो अट्ठानवे हज़ार चार सौ रुपये। यदि किसी ज्ञात दायित्व की राशि सटीकता से निर्धारित नहीं की जा सकती तो प्रावधान रचित करना चाहिए। विक्रय पर पचास परसेंट लाभ है, लागत पर इसका प्रतिशत क्या है? Twenty five percent. Next है सीमा जिसे डूबते ऋण के रूप में पहले ही अपलेखित किया जा चुका है से एक धनराशि प्राप्त होने पर उसे जिस खाते में नामित किया जाना चाहिए वह है डूबत ऋण बरामद खाता। निम्न में से किसका आरोपण केवल राज्य सरकार द्वारा किया जाता है? मनोरंजन कर।
नेक्स्ट है, एक एकल व्यवसायी ने अपने निजी उपयोग हेतु अपने व्यवसाय से 31 जनवरी 2023 को इतने रुपए निकाले और 2022-23 हेतु 12% की दर से आहरण ब्याज परिकलित कीजिए तो चार हज़ार रुपये। लेखा परीक्षा के मुख्य प्रकार्य, तो ऑप्शन फोर पहला, दूसरा, तीसरा तीनों सही हो जाएंगे। निम्न में से किसे चालू दायित्व नहीं माना जाता? तो ऋण पत्रों पर अदत्त ब्याज। अगला है, एक फर्म का प्रबंधक कमीशन से पूर्व शुद्ध लाभ का पाँच प्रतिशत कमीशन प्राप्त करने का अधिकारी है। कमीशन से पूर्व शुद्ध लाभ बयालीस हज़ार रुपये है। प्रबंधक की कमीशन परिकलित कीजिए ढाई हज़ार रुपये। सामान्य वित्तीय नियमावली 2017 के अनुसार जो वस्तुएं व सेवाएं गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस पर उपलब्ध नहीं हैं उन्हें अपनी व्यवस्था से प्रापण का पूर्ण अधिकार किसे दिया जाना चाहिए? ऑप्शन फोर वाणिज्य मंत्रालय। यदि कोई लेखांकन सूचना त्रुटि मुक्त है तो कौन सी गुणात्मक विशेषता प्रतिबिंबित होती है? विश्वसनीयता। कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 146 के अनुसार एक अंकेक्षक को यह अधिकार है कि वह सामान्य सभा में उपस्थित हो सके। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन फोर, स्वयं अथवा अपने प्राधिकृत प्रतिनिधि जो अंकेक्षक की योग्यता रखता हो के माध्यम से। अगला देखिए मैथ का क्वेश्चन है, इसका हो जाएगा इकसठ हज़ार चार सौ। एक फर्म के तलपट में ह्रास विद्यमान है, वार्षिक बनाते समय इसे दर्शाना चाहिए लाभ हानि खाते तथा तुलना पत्र में। निम्न में से कौन सा लेन देन चालू अनुपात को प्रभावित करेगा? ऑप्शन एक, मशीनरी क्रय करने के प्रतिफल में ऋण पत्र निर्गमन। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.